साउंड सुना है ना, बहुत ही क्रिस्प और कड़कदार। तो, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दालमोठ की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चना दाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से वॉश कर 24 से छब्बीस छत्तीस घंटे तक हम पानी में भिगो कर रख देंगे। तो चलिए हम इसे 24 से 36 घंटे तक पानी में भिगो कर रख देते हैं। अगर आप चाहें तो आप इसे 2 दिन तक भी पानी में भिगो कर रख सकते हैं। तो चलिए इसे पानी में भिगो कर रख देते हैं। तो देखिए 36 घंटे के बाद ये पानी में भिगो कर रखा हुआ कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है। अब हम इसे अच्छी तरह से छान कर अब हम इसे किसी छन्नी में छान लेते हैं। तो देखिए हमने इसे पानी में पानी से निकाल लिया है और इसे सूखने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो आप इसे छन्नी में ही रख सकते हैं और इसे जब तक सुखाना है जब तक ये हमारे हाथों में चिपक ना जाए। जब ये हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा तो ये अच्छी तरह से सूख चुका है। तो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ एक कॉटन का कपड़ा और मैं इसे वहाँ पर फैला कर रख दूँगी। फिर इसे ऊपर से कपड़ा को कवर कर कर सूखने के लिए रख देंगे 2 घंटों के लिए। आप इसे छाया में ही सुखाइएगा और इसे जब तक सुखाना है जब तक ये हमारे हाथों में चिपके ना। तो आफ्टर 2 घंटे बाद देखिए ये अच्छी तरह से सूख गया है। तो मैं इसे चेक करके दिखाती हूँ कि ये सूखा है कि नहीं। तो देखिए हम इसे अपने हाथों में लगा रहे हैं और ये हाथ में नहीं चिपका, तो ये अच्छी तरह से सूख चुका है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल आपको लग रहा होगा कि इसमें तो यूज किया हुआ है तो घर का ऑयल तो ऐसा ही होगा ना। अब हम इसे ऑयल को गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें एक छन्नी ऐड करेंगे और उसमें चने को फ्राई होने देंगे। अगर आपके पास ये छन्नी नहीं है तो आप बिना छन्नी का भी यूज कर सकते हैं। इसमें ये फ़ायदा होता है कि निकालने में आसानी होती है।
इसे हम चेक करके देखेंगे तो ये अभी कुक नहीं हुआ है, इसे हम कुछ देर और कुक करेंगे। फिर हम इसे चेक करते हैं एक बार और। तो जब हम इसे हाथों पे लेंगे और ये टूट जाए तो ये रेडी है। और इसे ज़्यादा कड़ा मत करिएगा, ज़्यादा ब्राउन भी मत करिएगा, नहीं तो ये कड़ा हो जाएगा, खाने में फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो अब ये रेडी हो गया, अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम बाकी को भी छान लेते हैं। तो इसे भी हल्का ब्राउन होने देंगे और फिर इसे हम भी ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। अब हमको, अब हम आपको बिना छन्नी का ही फ्राई करके दिखाते हैं। तो देखिए हमने इसे चने की दाल को ऑयल में ऐड कर दिया है और इसे हल्का मीडियम फ्लेम पर कुक कर रही हूँ। और इसे कुक होने में पाँच मिनट ज़रूर लगते हैं। तो देखिए हम इसे फिर ये हल्का ब्राउन हो चुका है और हम इसे निकाल लेते हैं बाहर ऑयल से। और इसे हल्का वह ब्राउन होने पर ही निकाल लीजिए ताकि ये थोड़ा सा और कुक होता है जब ये गर्म रहता है तब। तो इसी तरह से हम बाकी को भी छान लेते हैं और सभी को हम निकाल लेते हैं। फिर हम उसी ऑयल में मूंगफली को भी फ्राई कर लेंगे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक। अब ये हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे एक छन्नी में। तो लीजिए हमारा चना दाल भी रेडी है और मूंगफली भी रेडी हो चुका है। देखिए चना दाल कितना क्रिस्प है, ये हाथों से ही टूट रहा है। और इसे ठंडा होने देना बहुत ही ज़रूरी है। जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है, अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए मूंगफली को और मसालों में ऐड करेंगे हल्दी, लाल मिर्च, नमक, चाट मसाला। इस सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। और आप मेरे वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा। और मैंने इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड किया है, वो है बड़ा मसाला। आप एक बार Dalmot में बड़ा मसाला ऐड कर कर देखिएगा, ये खाने में इतना टेस्टी लगता है ना, यकीन मानिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। और फिर हम इसे मिक्स कर लेते हैं और सारे मसाले को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसे थोड़ा सा चख कर देखती हूँ। ये बहुत ही क्रिस्प है और बहुत ही टेस्टी भी। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाए तब हम इसे एक जार में स्टोर कर कर रख देंगे, जिसे हम महीनों भर खा सकते हैं। तो हम इसे एक जार में रख देते हैं और इसे एयर टाइट डब्बे से बंद कर कर रख देंगे। आपका मन कर रहा होगा इतनी टेस्टी, यम्मी और महीनों भर चलने वाली रेसिपी बनाने का, तो इसे बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स है जिसे आप नोट कर लीजिए और सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम ये है। तो है ना बहुत ही मज़ेदार रेसिपी और बनाने में कम झंझट भी। तो वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है और ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए अपने फैमिली में, फ्रेंड में और रिलेटिव में। और इस चैनल को SABSCRIBE करने में कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि SABSCRIBE करने में कोई पैसा नहीं लगता। तो फिर मिलते हैं अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.